नमस्कार विद्यार्थियों, swaraj Coaching Institute में आप सभी का स्वागत है। PAT 2024 की तैयारियां आप सभी की ज़ोरों शोरों से चल रही है। उसी के अंतर्गत जो है पशुपालन से संबंधित जो लेटेस्ट डाटा है, जो लेटेस्ट जानकारियां हैं, वह इस वीडियो के माध्यम से मैं आपके सामने लेकर आया हूं, जो कि परीक्षा में आपको एक या दो क्वेश्चंस जरूर सही करवाएगी। तो शुरू करते हैं आज की हमारी कहानी, जिसमें अगर हम बात करें तो पशुओं की गणना की गई थी, पशु गणना जिसको कहते हैं। तो पशु गणना सर्वप्रथम भारत में एनिमल सेंसस जिसको अंग्रेजी में कहेंगे 1919 से 1920 के बीच में की गई थी और ये पहली जनगणना थी। फिर उसके बाद में अभी जो लेटेस्ट में जनगणना हुई है वह हुई है बीसवीं, और बीसवीं जनगणना जब हुई है वह कब हुई है? 2019 में। अब अगर हम बात करें आगे की तरफ तो हमारे पास में इसके पहले 19वीं जनगणना थी। 19वीं जनगणना हमने देखी थी 1912 में। सामान्यतः हर पाँच वर्ष में, एवरी फाइव ईयर, हर पाँच साल में एक बार जनगणना होती है, पर ये 12 और ये 19 तो लगभग सात साल का यहाँ पर अंतर है। ये छोटी सी बात ध्यान रखना है। और हमको अनुमान है कि 21वीं जनगणना जो है वह 2024 में होने की संभावना है। तो आगे बढ़ाते हैं जनगणना वाली कहानी से। अब हम बात करते हैं 2019 में जो जनगणना हुई है उसके अनुसार भारत में पशुओं की संख्या की क्या स्थिति है। तो अगर हम पशुओं की संख्या के बारे में बात करें तो हमारे पास में कुल पशु संख्या जो है वह आई थी 535.78 मिलियन, है ना। 535.78 मिलियन के साथ में हमारा जो प्रदेश है उत्तर प्रदेश, वह प्रथम स्थान पर था, और जिसमें हम रहते हैं वो मध्य प्रदेश, वह कौन से स्थान पर है? तीसरे स्थान पर। साथ ही अगर हम बात करें तो बोवाइन, बोवाइन मतलब जिसके अंदर गाय, भैंस, मिथुन और यॉक। मिथुन मतलब वो मिथुन नहीं है ना, मिथुन एक प्रकार का पशु होता है, बर्फीले क्षेत्रों में मिलता है, वह बोवाइन पॉपुलेशन के अंदर आता है। फिर अगर हम बात करें कैटल, कैटल मतलब गौवंशीय, गौवंशीय मतलब जिसमें गाय, बैल, सांड सब सम्मिलित किए जाते हैं। उनकी संख्या में अगर हम बात करें तो सबसे अग्रणी कौन सा प्रदेश है? पश्चिम बंगाल। अब अगर आगे बढ़े तो फीमेल कैटल मतलब गायों की यहाँ पर बात हो रही है, तो गायें जो है वह 145.12 मिलियन है। भैंसें, भैंसें जो है 109.85 मिलियन होती है और सबसे ज़्यादा संख्या कहाँ पर मिलने वाली है? उत्तर प्रदेश में। फिर बात करते हैं भेड़ के बारे में। भेड़ों की सबसे ज़्यादा संख्या हमें कहाँ मिलेगी? तेलंगाना में। याद रखने का हमारे पास तरीका है, भेड़ गई तेल लेने। तो भेड़ गई तेल लेने वाली कहानी से हम याद रख सकते हैं सबसे ज़्यादा भेड़ें कहाँ पर है, तो वह कहाँ पर मिलेगी? तेलंगाना में।
आगे बढ़ते हैं। अगला जो प्रोग्राम है बकरियों से संबंधित है। बकरियां हैं जो सबसे ज़्यादा पाई जाती है राजस्थान में। हम मध्य प्रदेश के रहने वाले हैं। सामान्यतः हमारे यहाँ पर भेड़ मतलब जिसको गाडर बोलते हैं वह राजस्थान वाले लोग लेकर आते हैं। तो हमको कई बार ऐसा डाउट होता है कि सबसे ज़्यादा भेड़ें कहाँ पर मिलेगी, राजस्थान में। पर वास्तव में सबसे ज़्यादा भेड़ें कहाँ पर है, तेलंगाना में। और बकरियाँ सबसे ज़्यादा कहाँ पर है, तो राजस्थान में। उसके बाद आती है मुर्गियाँ। मुर्गियों की अगर हम बात करें तो मुर्गियाँ सबसे ज़्यादा कहाँ पर मिल रही है, तमिलनाडु में। कहाँ पर? तमिलनाडु में। और मुर्गियों की संख्या कितनी है, आठ सौ इक्यावन दशमलव आठ एक मिलियन। तो यहाँ पर हमारी संख्या से संबंधित कहानी थी। तो पशु संख्या देखिए, पशु संख्या, तो पशु संख्या में हमको याद रखना है कि सबसे ज़्यादा पशुओं की संख्या किस प्रदेश में, उत्तर प्रदेश में। फिर अगर हम बात करें तो गाय की संख्या, तो गायों की संख्या जिस प्रदेश में सबसे ज़्यादा है वह है वेस्ट बंगाल, पश्चिम बंगाल। फिर गाय के बाद में अगर हम बात करें भैंस की, तो भैंसों की संख्या सबसे ज़्यादा जहाँ पर है वह हमारा प्रदेश कौन सा है, बफेलो के अंदर, वह भी उत्तर प्रदेश, यूपी। फिर आती है भेड़। भेड़ संख्या में अगर हम बात करें तो भेड़ की जगह पहले यहाँ पर बकरी लिख लेते हैं। तो बकरी संख्या, तो बकरी संख्या में अगर हम बात करें तो सबसे ज़्यादा बकरियाँ जो है वह राजस्थान में पाई जाती है। बकरियों के बाद भेड़, अभी अभी हमने सीखा था भेड़ों की संख्या सबसे ज़्यादा कहाँ पर है, तेलंगाना। हमने कहा था भेड़ गई तेल लेने। अब अगर हम बात करें मुर्गी संख्या, तो मुर्गियों की सबसे ज़्यादा संख्या जहाँ पर हमको मिल रही है वह प्रदेश कौन सा है, तमिलनाडु। तमिलनाडु। ये हमारी संख्या से संबंधित कहानी है, ये पूरी संख्या से संबंधित कहानी है। अगर हम संख्या के बारे में थोड़ा सा याद रखें तो हमको सामान्यतः याद रखना चाहिए कि भारत में कुल कितने पशु हैं। तो भारत में कुल कितने पशु हैं ये अगर हमको देखना हो तो पाँच सौ पैंतीस दशमलव सात आठ मिलियन, पाँच सौ पैंतीस दशमलव सात आठ मिलियन, तो पाँच सौ पैंतीस दशमलव सात आठ मिलियन है। इसी तरह से मुर्गी की संख्या सबसे ज़्यादा कहाँ पर है, तो मुर्गियों की संख्या हमारे पास में जो है सबसे ज़्यादा तमिलनाडु में है और कितनी है, आठ सौ इक्यावन दशमलव आठ एक। तो ये हो गई आठ सौ इक्यावन दशमलव आठ एक मिलियन में। ये सारी संख्या किसमें है, मिलियन। ये क्या है, मिलियन। तो संख्याओं में मुझे क्या याद रखना है ये हम इस चार्ट के माध्यम से देख सकते हैं। अगर हम बात करें तो मध्य प्रदेश हमारा प्रदेश, मध्य प्रदेश का स्थान जो है उसकी अगर हम बात करें तो मध्य प्रदेश तीसरे नंबर पर है। और वो तीसरे नंबर पर किसमें है, तो एक है पशु संख्या में, पशु संख्या के बाद में अगला अगर हम देखें तो गाय की संख्या में भी भारत का, भारत में हमारे प्रदेश का तीसरा स्थान है और तीसरा है दूध उत्पादन में। इन तीनों कार्यों में मध्य प्रदेश का स्थान कौन सा है? तीसरा। तो ये भी हमें थोड़ा ध्यान रखना चाहिए। देखिए, ये गौवंशीय में मध्य प्रदेश का तीसरा स्थान है और पशु संख्या में भी मध्य प्रदेश का स्थान कौन सा है? तीसरा। तो ये दो बातें यहाँ पर और दूध उत्पादन वाली बात हम कहाँ पर देखने वाले हैं? आगे वाले में। मेरे हिसाब से परीक्षा में प्रथम स्थान के बारे में पूछे जाने की संभावनाएं सबसे ज़्यादा हैं। तो आगे बढ़ते हैं। अगला, ये संख्याओं के बाद में मध्य प्रदेश का स्थान देखने के बाद में उत्पादन की तरफ बढ़ते हैं। देखिए, दूध उत्पादन की अगर हम बात करें तो दूध उत्पादन जो है वह 230.58 मिलियन टन हो रहा है, जिसमें सबसे अग्रणी देश कौन सा, प्रदेश कौन सा है? उत्तर प्रदेश। ये बातें भारत की चल रही है। अब अगर हम बात करें भारत के बाद में, वो भारत के अंदर उत्तर प्रदेश के बाद राजस्थान और तीसरे नंबर पर मध्य प्रदेश, जैसे कि मैंने आपको कहा था। अब अगर हम बात करें तो भारत में प्रति व्यक्ति प्रतिदिन दूध की उपलब्धता जो है वह चार सौ उनसाठ ग्राम है। कितनी है? चार सौ उनसाठ ग्राम। और अगर प्रति व्यक्ति उपलब्धता में हम आगे बढ़ेंगे तो आगे हम पढ़ेंगे कि सबसे अग्रणी प्रदेश का नाम क्या है? पंजाब। तो एक व्यक्ति आधा लीटर, आधा किलो से थोड़ा कम प्रतिदिन प्रति दूध उपलब्ध रहता है। कहाँ पर? भारत में। फिर हम बात करते हैं अंडे उत्पादन में। तो अंडे उत्पादन में अगर हम बात करें तो आंध्र प्रदेश सबसे आगे है और इसे ही अंडों की टोकरी कहते हैं। कंफ्यूजन नहीं हो, संख्या में आगे कौन है? तमिलनाडु। अंडा उत्पादन में आगे कौन है? आंध्र प्रदेश। और आज के समय में भारत के अंदर 101 अंडे प्रति व्यक्ति प्रति वर्ष खाने के लिए मिल रहे हैं। कि मैं आपको बता दूं कि हमको आवश्यकता है 180 अंडों की और मिल कितने रहे हैं? 101। तो अभी भी हमको अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति करने के लिए अंडा उत्पादन बढ़ाना पड़ेगा। इसीलिए भारत में मुर्गी पालन का भविष्य जो है वह उज्जवल माना जाता है। फिर हम बात करते हैं मीट, मांस उत्पादन में। तो मांस उत्पादन में सबसे आगे कौन है? यूपी। यूपी के बाद में ऊन उत्पादन में सबसे आगे कौन है? राजस्थान। तो हमारे पास उत्पादन की दृष्टि से आगे बढ़ते हैं। देखो, उत्पादन की बातें करते हैं। उत्पादन में अगर हम बात करें तो हमारे पास में दूध उत्पादन है। दूध उत्पादन, तो दूध उत्पादन की कहानी में क्या है? दूध उत्पादन में सबसे अग्रणी देश जो प्रदेश है वह प्रदेश कौन सा है? उत्तर प्रदेश। ये हो गया। उसके बाद में अगर हम बात करें अंडा उत्पादन में, तो अंडा उत्पादन में हमने अंडों की टोकरी भी कहते हैं, और वह कौन सा है? आंध्र प्रदेश, आंध्र प्रदेश। फिर है मांस उत्पादन। भारत के अंदर अगर हम मांस उत्पादन में बात करें तो मांस उत्पादन में फिर से अग्रणी कौन सा हो गया है? उत्तर प्रदेश। और मांस के बाद में अगर अंत में देखें तो ऊन उत्पादन है, और ऊन उत्पादन में भारत के अंदर सबसे अग्रणी प्रदेशों की अगर बात करें, गलती से कभी देश निकल जाता है पर वास्तव में प्रदेश बता रहा हूँ, तो ऊन उत्पादन में अगर हम देखें तो हमारा प्रदेश जो है वह कौन सा रहेगा? राजस्थान। तो ये हमने उत्पादन की दृष्टि से बात की है। अगर हम उत्पादन की दृष्टि में बात कर रहे हैं तो हमने एक तो देखा पशु संख्या, और पशु संख्या के बाद में दूसरी क्या देखी? मुर्गी संख्या। तो हमको पता चला कि पशुओं की संख्या कितनी है, 535.78 मिलियन। उसी तरह से मुर्गियों की संख्या कितनी है, तो 851.8 मिलियन। अब पशुओं से हमको मुख्य रूप से क्या चाहिए? दूध उत्पादन। तो दूध उत्पादन की बात करें भारत में, और फिर हम बात करेंगे अंडा उत्पादन की भारत में। तो दूध उत्पादन जो है वह हम देख सकते हैं भारत के अंदर कितना हुआ, दो सौ तीस दशमलव पाँच आठ मिलियन, दो सौ तीस दशमलव पाँच आठ मिलियन टन। अरे दो सौ तीस दशमलव पाँच आठ मिलियन टन। इसी तरह से अगर हम अंडा उत्पादन में देखें तो अंडा उत्पादन कितना है, एक सौ अड़तीस दशमलव अड़तीस बिलियन, एक सौ अड़तीस दशमलव अड़तीस बिलियन है। इतने अंडे पैदा हो रहे हैं, ये संख्या में है। तो ये हमारी संख्या और उत्पादन से संबंधित कहानी है। तो ये पशुओं की संख्या, ये कुल संख्या, यहाँ पर कुल उत्पादन, और यहाँ पर कौन सा प्रदेश किस चीज़ में अग्रणी है, यह हमने लिखा है। और एक जानकारी हमारे मध्य प्रदेश के बारे में भी लिख कर रखी है, तो ये भी हमको याद होना चाहिए। आगे बढ़ते हैं। अगली अगर हम देखें तो उपलब्धता, उपलब्धता की अगर हम बात कर रहे हैं तो चार सौ उनसठ ग्राम प्रति व्यक्ति प्रतिदिन क्या उपलब्ध है? दूध। इसी तरह से अगर हम बात करें, किसकी बात करेंगे तो अंडे की कितनी उपलब्धता है, तो वह है 101 अंडे प्रति वर्ष, प्रति व्यक्ति प्रति वर्ष। फिर अगर हम बात करें तो हमारे पास में मांस होता है लगभग आठ है, और मुर्गी मांस, मुर्गी मांस को ही हम क्या बोलते हैं? चिकन। तो चिकन जो है वह तीन दशमलव तीन किलो प्रति व्यक्ति प्रति वर्ष मिलता है, जिसको हम आगे देखेंगे और नोट भी करेंगे। तो हमको महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण क्या बातें ध्यान रखना है वो हमारे लिए यहाँ पर उपलब्ध होती जा रही है। आगे बढ़ते हैं। इसके बाद अगर हम बात करें तो वही 2021 की पशु गणना के अनुसार भारत विश्व में, है ना, तो भारत की अगर हम बात कर रहे हैं तो भारत विश्व में गाय, भैंस और बकरी, है ना, गाय, भैंस और बकरी की हम बातें करते हैं तो गाय, भैंस और बकरी में भारत का कौन सा नंबर है? पहला। फिर भेड़ की संख्या में, तो भेड़ की संख्या में हमारा है तीसरा, और मुर्गी की संख्या में हमारा कौन सा नंबर है? पांचवा। तो यहीं पर हम एक और नई विश्व में भारत का स्थान करके पढ़ते हैं। विश्व में भारत का स्थान, तो विश्व में भारत का स्थान, विश्व में, है ना, विश्व में भारत का स्थान, तो हमारे पास में एक तो पहला स्थान फर्स्ट पोजीशन पर भारत किन किन कामों में है, फिर थर्ड पोजीशन पर किन किन कामों में है ये लिखेंगे, फिर फिफ्थ पोजीशन पर, ये है ना फिफ्थ है, गड़बड़ हो जाती कभी लिखने में, तो फिफ्थ पोजीशन पर है। और फिर अगर हम बात करें तो आठवीं पोजीशन पर किन कामों में है, और नौवीं पोजीशन, नौवीं को ऐसा लिखते हैं, नौवीं पोजीशन पर किन किन कामों में है वो हमको पता लगाना है। तो अभी हमने देखा पशु संख्या, सबसे ज़्यादा पशुओं की संख्या कहाँ पर है? भारत में। गाय संख्या, गाय के बाद में भैंस संख्या, और भैंस संख्या के बाद में अगली है बकरियों की संख्या। इन तीनों में भारत का स्थान कौन सा है? प्रथम। आगे चलकर हम देखेंगे कि दूध उत्पादन में भी भारत का स्थान कौन सा मिलेगा? प्रथम। तो ये हमारे पास में किन किन चीज़ों में भारत प्रथम है वह हमने देखा है। आगे बढ़ते हैं। अगर हम बात करें तो हमारे पास में तीसरे स्थान की बात कर रहे हैं, ये तीसरा स्थान अंडा उत्पादन। अंडा उत्पादन में भारत का कौन सा स्थान है? तीसरा। उसी तरह से अगर मुर्गी पालन या मुर्गी संख्या में बात करें तो मुर्गी संख्या में भारत का स्थान कौन सा है? पांचवा। और अगर कोई पूछे कि मुर्गी पालन में पहला स्थान किसका है तो वह रहेगा चीन का। चलो थोड़ा बढ़ते हैं वापस। पशु गणना के अनुसार भारत की गाय, भैंस, बकरी और भेड़ संख्या में तीसरा स्थान है। ये भेड़ की संख्या में तीसरा स्थान है। चलो पहले संख्याएं लिख रहे हैं तो संख्याओं को ही लिखते हैं। तो भेड़ संख्या में भारत का कौन सा स्थान है? तीसरा। और मछली पालन में भी भारत का कौन सा नजर आएगा? तीसरा। चलो जब आएगा तब लिख लेंगे। तो ये है हमारे पास में।
आगे बढ़ते हैं, तीसरा किसमें है? भेड़ में, और पांचवा किसमें है? मुर्गी में। तीसरा भेड़ में और पांचवा किसमें? मुर्गी में, जो कि हम देख चुके हैं। आगे बढ़ते हैं, अपने पास में टोटल लाइव स्टॉक पॉपुलेशन है ना, तो टोटल पशु कितने हैं? तो 535.78 हैं, है ना। भारत में विश्व का कुल पशु संख्या का एक बटे दस या दस दशमलव दो तीन, दस दशमलव दो तीन या एक बटे दस भाग होते हैं, और इसी के साथ में जो है भारत प्रथम स्थान पर है। तो ये भी लिखते विश्व में भारत का स्थान जो है पशु संख्या में प्रथम है। कुल संख्या का, कुल पशु संख्या का एक बटे दस भाग भारत में है, लगभग दस प्रतिशत अपन बोल देते हैं, थोड़ा अलग है पर दस प्रतिशत संख्या कहाँ पर मिलने वाली है? भारत में आपको मिलने वाली है। ये ये हमारा एक और चल रहा है पाँच सौ पैंतीस दशमलव सात आठ, ये पशु संख्या कहाँ पर मिल रही है? भारत में। ये भारत की कहानी है, और इधर जो एक चार्ट चल रहा है इसमें विश्व की कहानी चला रहे हैं। चलो विश्व की कहानी में एक बटे दस भाग हो गया है। अब पूरी दुनिया की लगभग अगर हम बात करें तो चौवन परसेंट भेड़ें, तिरपन दशमलव आठ चार मतलब चौवन परसेंट भेड़ें कहाँ पर मिलेगी? भारत में, ठीक है। पाँच दशमलव आठ लगभग छः मान लेते हैं इसको, है ना, भेड़ें मिलेगी। गायें कितनी मिलेगी? लगभग तेरह, बारह दशमलव छः सात तो तेरह मान लेते हैं। और ये बकरियां तेरह दशमलव तीन नौ हैं, तो इसको भी लगभग क्या मान लेते हैं? तेरह। पर ये बात ध्यान रखना पड़ेगी कि ज़्यादा कौन मिलेगी, तो ज़्यादा कौन है? बकरियों का कंट्रीब्यूशन ज़्यादा है किसकी तुलना में? गाय की तुलना में। तो अगर हम बात कर रहे हैं तो पीछे थोड़ा सा बढ़ते हैं, यहाँ लिखते हैं ना, विश्व की भारत में चौवन परसेंट लगभग भैंस पाई जाती है, बारह परसेंट गाय पाई जाती है, लगभग बारह परसेंट बकरियां पाई जाती है, तेरह होती है, है ना, तेरह दशमलव कुछ मान लेते हैं, मान क्या लेते हैं, तेरह दशमलव नौ एक नौ, है ना। तो और भेड़ बकरियों गायों को भी हम कितना मान लेते हैं? तेरह।
तो गाय को भी तेरह ही मान लेते हैं, झंझट खत्म। चलो, गाय होती है तेरह परसेंट, तेरह से थोड़ी कम, और ये है तेरह से थोड़ी ज़्यादा, और छः परसेंट के करीब क्या पाई जाती है? भेड़। तो पूरी दुनिया की भारत में भैंसें चौवन परसेंट, गायें तेरह से थोड़ी कम और बकरियां तेरह से थोड़ी ज़्यादा और भेड़ लगभग छः परसेंट पाई जाती है। यह जो है विश्व में भारत, विश्व की भारत में है ना। अब अगली एक और कहानी आएगी, कंफ्यूजन नहीं हो इसलिए साथ साथ लिखेंगे। अगली वाली कहानी में क्या रहेगा? अगली वाली कहानी में रहेगा भारत की पशु संख्या में गाय का प्रतिशत, भैंस का प्रतिशत, बकरी का प्रतिशत और भेड़ का प्रतिशत, ये हमको देखना है। इनकी हम चर्चा करेंगे ताकि कंफ्यूजन ना हो। चलो आगे बढ़ते हैं विश्व के साथ साथ। अब हमारी कहानी आ गई थी ये विश्व में कितनी संख्याएं, विश्व की अंदर भारत का कितना योगदान है, ये यहाँ पर हमारे पास में लिखा हुआ है। अब हम बात करते हैं दूध उत्पादन की। अभी संख्याओं पर चल रहा था, अब प्रोग्राम किस पर आया है? उत्पादन पर। तो अगर उत्पादन की बात करें तो rank in the world, rank in the world, Bharat का दूध स्थान उत्पादन में कौन सा स्थान है? पहला। पूरे विश्व में दूध उत्पादन कितना हो रहा है? 935 मिलियन टन, जिसमें से भारत का योगदान है 230.58 मिलियन टन। तो 935 मिलियन टन का 230 के साथ में अगर हम प्रोग्राम रखें, गणना करें और प्रतिशत निकालें तो कितने परसेंट है? 24.64, मतलब लगभग 25% कुल दूध उत्पादन का, पूरे विश्व के कुल दूध उत्पादन का भारत कितने परसेंट? 25%, मतलब एक चौथाई उत्पन्न करता है। और प्रति व्यक्ति उपलब्धता जो कि हम पहले पढ़ चुके हैं चार सौ उनसाठ ग्राम प्रति दिन है। तो ये यहाँ पर एक और बात लिखते हैं, क्या लिखेंगे? भारत संपूर्ण विश्व का लगभग 25% दूध उत्पादन करता है। 25% क्या करता है? दूध उत्पादन। ये हमको जरूर ध्यान रखना चाहिए। अब अगर हम बात करें तो ये देखिए, दो सौ तीस दशमलव पाँच आठ मिलियन टन जो है हमने किया था। और पूरी दुनिया का दूध उत्पादन जो है वो 935 मिलियन टन है, दो नौ सौ पैंतीस मिलियन टन। तो यहाँ पर लिख देता हूँ 238 और 935 है ना, 238 मिलियन टन ये किसका है, भारत का, और बटे में 935 लिखा ये विश्व का है, और गुणा 100 करते हैं तो लगभग हमको परसेंट मिल जाता है, वो लगभग 25 के बराबर आता है। तो इस सहारे आप याद रख सकते हैं कि ऊपर वाला किसका है, भारत का, और नीचे वाला विश्व का। तो ये दूध उत्पादन में भारत और विश्व की कहानी होने के बाद आगे बढ़ते हैं। अंडे में जैसे कि हम पहले ही बात कर चुके हैं कि अंडा उत्पादन में भारत का स्थान कौन सा है, तीसरा, और प्रति व्यक्ति उपलब्धता कितनी है, 110, और अंडे का उत्पादन एक सौ अड़तीस दशमलव अड़तीस। तो हम चेक कर लेते हैं कि हमने अंडे का लिखा या नहीं लिखा। तो भाई अंडा उत्पादन में भारत का स्थान किस कौन सा है, तीसरा, जबकि दूध उत्पादन में हम अपना स्थान पहले ही सुरक्षित कर चुके हैं, कौन सा है, पहला। आगे बढ़ाते हैं, ये अंडा उत्पादन की कहानी हो गई। अंडा उत्पादन के बाद हमारे देश में पशुओं की संख्या की सर्वप्रथम गणना बिल्कुल 1919-20 में हुई, और उन 20वीं गणना जो है 2019 में हुई है, और 21वीं होने वाली है 2024 में। तो इसके संबंध में भी हमने कुछ लिखा हुआ है, वो हम देख लेते हैं। गणना के संबंध में अभी तक हमने नहीं लिखा, लिख लेते हैं। देखो, पहली पशु गणना हुई 1919 से 20 के बीच में पहली, 19वीं गणना हुई 2012 में, 20वीं हुई 2019 में, हर पाँच साल में होती है, ठीक है। और ये 2019 वाली है, ये डिजिटल है। पहले क्या है कि गणना करने के लिए आपको एक बड़ा सा रजिस्टर लाना पड़ता था, रजिस्टर में सारी एंट्री होती थी। पर 2019 की जो जनगणना है वह मोबाइल एप्लीकेशन के थ्रू हुई है, डिजिटल जनगणना। अगर हम बात करें तो वो पहली डिजिटल जनगणना 2019 में हुई है, और अगली वाली हम ऐसा मानते हैं जो कि इक्कीसवीं रहेगी, वह कब होगी, 2024 में। तो यह जनगणना से संबंधित जानकारी भी हमारे पास में आ चुकी है। अब अगर हम बात करें तो सन 2019 की पशु गणना के अनुसार हमारे देश में पाँच सौ पैंतीस दशमलव सात छः मिलियन पशु हैं, जो कि हम पहले भी लिख चुके हैं, और ये संख्या हमारे लिए महत्वपूर्ण है, ये हमको याद होना चाहिए, पाँच सौ पैंतीस दशमलव सात छः तथा आठ सौ इक्यावन मिलियन जो है मुर्गियां हैं। आठ सौ इक्यावन दशमलव आठ एक मिलियन कौन है? मुर्गियां। ये भी हम पहले लिख चुके हैं। सन 2019 की पशु गणना के अनुसार हमारे देश में इतने मिलियन गौवंशीय हैं जिनका पैंतीस दशमलव मतलब लगभग छत्तीस मान लेते हैं, छत्तीस परसेंट है। फिर अगर हम बात करें तो अगला है मेरे पास में बकरियां, बकरियां सत्ताईस, इसको अट्ठाईस मान लो, छत्तीस और अट्ठाईस। भैंसें कितनी है तो लगभग साढ़े बीस परसेंट मान लो, बीस दशमलव सात चार लिखा है तो बीस। और हमारे पास में भेड़ कितनी है तो वह तेरह है, कितनी है? तेरह। तो गायें, अगर हम गाय की बात कर रहे हैं तो भारत की पशु संख्या में गायें कितनी है तो गणना के अनुसार हमारे देश में गायें जो है वह है पैंतीस दशमलव नौ चार, छत्तीस परसेंट कुल पशु संख्या का। फिर हम बात करते हैं भैंस की, तो भैंस है लगभग बीस दशमलव पाँच परसेंट। फिर अगर हम बात करें तो बकरियां हैं, बकरी को हम लगभग में कितना मान लेते हैं तो बकरियां जो है वो अट्ठाईस परसेंट है। और फिर आती है भेड़, तो भेड़ लगभग चौदह परसेंट है। कितने परसेंट? चौदह। तो देखो गायें कितनी है तो गायें हैं छत्तीस, गाय कितनी है छत्तीस, बीस कौन है भैंस, बकरी कितनी अट्ठाईस और भेड़ चौदह। आसानी से याद रहेगा, भेड़ का डबल कौन है बकरी, चौदह दूनी अट्ठाईस। और ऊपर भैंसें कितनी है तो बोले चौदह और अट्ठाईस के बीच में एक संख्या आ रही बीस, तो बीस मान लो, सात एकम सात, सात दूनी चौदह, सात या इक्कीस, देखो ये इक्कीस के लगभग में है, चौदह इक्कीस अट्ठाईस, और अट्ठाईस के बाद में इधर सीधे कहाँ पहुंच गए छत्तीस पर। तो ये जानकारी हमारे पास में यहाँ पर लिखना है हमको कि भारत की पशु संख्या में गायें कितने परसेंट हैं, तो गाय है छत्तीस परसेंट, भैंसें कितनी है तो लगभग इक्कीस परसेंट लिख लो, बकरियां कितनी है तो बकरियां हैं लगभग अट्ठाईस परसेंट, बकरियां कितनी है अट्ठाईस परसेंट, और भेड़ कितनी है तो वह लगभग है चौदह परसेंट। तो ये भारत की पशु संख्या में कौन ज़्यादा है तो गाय ज़्यादा है। भारत की संपूर्ण विश्व में है ना लगभग पच्चीस परसेंट दूध उत्पादन करता है। तो विश्व की भारत में भैंसें चौवन है, गाय तेरह है, बकरियां तेरह है और भेड़ छः है। यहाँ पर कहा था गाय बारह से थोड़ी कम, बकरियां बारह तेरह से थोड़ी ज़्यादा। और ये भारत की पशु संख्या में कौन कितना कितना है, ये कंफ्यूजन नहीं हो, दोनों बातें अलग है। विश्व में, विश्व की भारत में कितनी गायें हैं और भारत के पशु संख्या में गायें कितनी है, दोनों अलग अलग प्रश्न बनते हैं। चलो आगे बढ़ते हैं। मांस उत्पादन यहाँ पर मांस उत्पादन में भारत का आठवां स्थान आगे देखने के लिए मिलेगा आपको, और ऊन उत्पादन में भारत का आपको कौन सा स्थान देखने के लिए मिलेगा? नौवां। आगे बढ़ते हैं, अरे ज़्यादा आगे निकल गए हैं। हाँ। गाय की संख्या में पश्चिम बंगाल, जो कि हम पहले ही पढ़ चुके हैं, गायों की संख्या में सबसे आगे कौन है? पश्चिम बंगाल। उसी तरह से उत्तर प्रदेश द्वितीय और हमारा प्रदेश मध्य प्रदेश तीसरे स्थान पर मैंने कहा है। गाय की संख्या में, पशु संख्या में और दूध उत्पादन में, तीन चीज़ों में मध्य प्रदेश तीसरे स्थान पर आता है। आगे बढ़े, भैंस की संख्या में उत्तर प्रदेश प्रथम स्थान पर है, राजस्थान द्वितीय स्थान पर और गुजरात जो है वो तृतीय स्थान पर आता है। भेड़ की संख्या में भेड़ गई तेल लेने, तेलंगाना प्रथम है, आंध्र प्रदेश द्वितीय है और तृतीय स्थान पर कौन है? कर्नाटक। किसकी संख्या में? भेड़ की संख्या में। आगे बढ़ते हैं, बकरियों की संख्या में पहले ही पढ़ चुके हैं, राजस्थान अग्रणी है, पश्चिम बंगाल द्वितीय स्थान पर है और उत्तर प्रदेश को तृतीय स्थान पर माना जाता है। फिर आती है कुल पशु संख्या, तो कुल पशु संख्या में पहले ही बात हो गई, उत्तर प्रदेश प्रथम स्थान पर, राजस्थान द्वितीय स्थान पर और हमारा प्रदेश मध्य प्रदेश तृतीय स्थान पर आता है। अब अगर हम बात करें मुर्गियों की कुल संख्या में तो आगे कौन है? तमिलनाडु प्रथम, आंध्र प्रदेश द्वितीय है, जबकि अंडा उत्पादन में प्रथम कौन है? आंध्र प्रदेश, और द्वितीय कौन है? तमिलनाडु, और तृतीय स्थान पर कौन है? ये हम बात कर रहे हैं मुर्गी संख्या में, तो संख्या में आगे तमिलनाडु है जबकि उत्पादन में आगे आंध्र प्रदेश है। 2021 की पशु गणना के अनुसार भारत विश्व में गाय, भैंस और बकरी में, बिल्कुल गाय भी सबसे ज़्यादा, भैंस भी सबसे ज़्यादा, बकरी भी सबसे ज़्यादा, पशु संख्या भी सबसे ज़्यादा कहाँ पर मिलेगी? भारत में, जबकि भेड़ की संख्या में तृतीय है और मुर्गी की संख्या में पांचवें स्थान पर आता है। भारत में विश्व की कुल पशु संख्या का दस दशमलव दो तीन मतलब एक बट्टे दस भाग होता है। इसी के साथ भारत संख्या की दृष्टि से भी विश्व में प्रथम स्थान पर आता है, मतलब पशु संख्या भी सबसे ज़्यादा कहाँ पर मिल रही है? भारत में। अगर हम बात करें विश्व पशु गणना के अनुसार पूरे विश्व की लगभग चौवन परसेंट भैंसें भारत में, बारह दशमलव छः परसेंट जिनको तेरह कहा है हमने गाय गौवंशी मिलेगी, और भेड़ मिलती है लगभग छः परसेंट और तेरह दशमलव एक नौ बकरी वंशी मिलती है, जिसको हमने एक चार्ट में अलग से ही लिखा हुआ है। तो ये सारी जानकारियाँ एक बार हमारे पास में हो चुकी है। आगे बढ़ते हैं, उत्पादन, दूध, अंडा, मांस एवं ऊन उत्पादन। तो वर्तमान समय में हमारे देश में दो सौ तीस दशमलव मिलियन टन का दूध का उत्पादन हो रहा है, जो कि हम लिख चुके हैं हमारे पास। और भारत का स्थान कौन सा है? प्रथम, दूसरा अमेरिका और पड़ोसी पाकिस्तान दूध उत्पादन के मामले में तीसरे स्थान पर आता है। भारत पूरे विश्व का, भारत भाई 935 पूरे इसमें पैदा हुआ और उसका लगभग 24 मतलब 25 परसेंट, पच्चीस परसेंट तो अगर आपको याद हो तो मैंने ऐसा लिखा था 230 बटे 935, तो ये है भारत का और ये है विश्व का, और कुल लगभग कितने परसेंट है? 25 परसेंट। अब अगर हम बात करें तो भैंस का 70 परसेंट, बकरी 29 परसेंट के दूध उत्पादन में भारत में प्रथम और गाय साढ़े नौ के उत्पादन के साथ द्वितीय स्थान पर आती है। तो भाई भारत के अंदर सबसे ज़्यादा दूध का उत्पादन हो रहा है, पर उसमें सबसे ज़्यादा योगदान किसका है? अगर हम बात करें तो भैंस का 70 परसेंट, बकरी का 29 परसेंट और भारत में भारत प्रथम है ना। भैंस जो दुनिया में जितना भी दूध पैदा हो रहा है उसमें भैंसों का योगदान कितना है? भैंस का दूध, जो भैंसों का दूध पैदा हो रहा है, फिर से बोल रहा हूं, विश्व के अंदर जो कुल दूध उत्पादन है उसमें जो भैंस का दूध उत्पादन है उसका 70 परसेंट भारत से है। ठीक है, तो ये उतनी महत्वपूर्ण बातें नहीं है, ये हमें याद रखना है। सन 2023 के अनुसार पूरे विश्व में सर्वाधिक दूध उत्पादन, ये जरूर याद रखना, सर्वाधिक दूध उत्पादन किससे हुआ है? गायों से, लगभग इक्यासी परसेंट होता है, और इसके पश्चात भैंस से, और फिर हुआ है बकरी से, और फिर भेड़ से। तो विश्व के दूध उत्पादन में सबसे ज़्यादा योगदान गाय का, फिर भैंस का, फिर बकरी का और फिर भेड़ का है। इसी तरह से भारत के कुल दूध उत्पादन में बावन परसेंट गाय, पैंतालीस परसेंट भैंस, तीन परसेंट बकरी और फिर भेड़ का योगदान है। तो दूध उत्पादन में योगदान भी हम लिख ही लेते हैं लगे हाथ। दूध उत्पादन में योगदान, तो दूध उत्पादन में योगदान, कंट्रीब्यूशन ऑफ मिल्क सबसे ज़्यादा किसका है? गाय का। गाय से कम किसका है? भैंस का। भैंस से कम किसका है? बकरी का। और बकरी से कम किसका है? भेड़ का। हमारे यहाँ भारत में जो दूध पैदा हो रहा है उसका लगभग 50 से ज़्यादा परसेंट, आधे से ज़्यादा दूध कौन देती है? गाय। और लगभग 45 परसेंट कौन देती है? भैंस। और तीन परसेंट के लगभग कौन देती है? बकरियां। तो ये भारत का भी है और विश्व का भी है।
तो ये दूध उत्पादन 2022 के अनुसार भारत में उत्तर प्रदेश दूध उत्पादन में प्रथम स्थान पर है और राजस्थान दूसरा और मध्य प्रदेश तीसरे स्थान पर आता है। ये हम पहले ही पढ़ चुके हैं। 2022-23 के अनुसार भैंस के दूध में उत्तर प्रदेश प्रथम स्थान पर आता है। हमारे देश में उपलब्धता है ना, उपलब्धता सबसे ज़्यादा कहाँ पर है? पंजाब में, जो कि मैंने आपको बता दी है कि पंजाब में कितना है, बारह सौ तिरासी ग्राम प्रति व्यक्ति प्रति दिन। भारत में कुल उत्पादन दूध प्राप्त होता है उसका 80 परसेंट जो है वह ग्रामीण परिवेशों से आता है। सब लोग अपने अपने घर से दूध निकालते हैं और एक जगह दे जाते हैं। असंगठित स्रोतों से दूध प्राप्त होता है, जैसे शहरों में दूध वाला दूध बांटता है उसी तरह से। अगर हम संगठित क्षेत्रों की बात करें जिनका एक ग्रुप होता है, एक कमेटी होती है, एक समिति होती है, ऐसे लोग दूध उत्पादन में अपना केवल कितना योगदान दे पा रहे हैं? बीस परसेंट। सन 2022-23 के अनुसार ऊन उत्पादन में, ये हम पहले ही पढ़ चुके हैं, कौन सा प्रदेश आगे है? राजस्थान के अनुसार मांस उत्पादन में, ये हम पढ़ चुके हैं, आगे कौन सा है? उत्तर प्रदेश। फिर अगर हम बात करें तो अंडा उत्पादन में कौन है आगे? आंध्र प्रदेश, जिसको अंडों की टोकरी भी कहा जाता है। और हमारे देश में 2023 के अनुसार कुल अंडा उत्पादन एक सौ अड़तीस दशमलव तीन आठ, जो कि हम आगे लिख चुके हैं, बिलियन, मिलियन नहीं बिलियन नग है। और हमारे देश में अंडों की उपलब्धता प्रति व्यक्ति प्रति वर्ष 101 अंडे हैं, 101, और चाहिए कितने? 180। तो ये बात भी हम पहले पढ़ चुके हैं। आगे बढ़ते हैं, भारत के कुल मांस उत्पादन में इक्यावन परसेंट मुर्गी के मांस से आता है, भैंस के मांस का चौदह परसेंट है और बकरी के मांस नहीं, मुर्गी के मांस का इक्यावन परसेंट है, भैंस का सत्रह परसेंट है और जो है बकरी वो चौदह परसेंट है। तो मांस उत्पादन की दृष्टि से देखें तो मुर्गी मतलब चिकन, फिर भैंस, भैंस का मांस कारा बीफ, और तीसरे नंबर पर जो आता है वो बकरी का मांस आता है, जिसको हम कहते हैं चीवन, चेवन। तो मांस में अगर देखें मांस की उपलब्धता उपयोगिता तो मुर्गी का सबसे ज़्यादा मिलता है, फिर भैंस का, और उससे कम होता है बकरी। तो मांस उत्पादन में इन तीनों का योगदान है। अब अगर हम बात करें तो भारत में मांस की उपलब्धता सात दशमलव एक दस किलो प्रति व्यक्ति प्रति वर्ष है और मुर्गी के मांस की है तीन दशमलव तीन किलो प्रति वर्ष। मछली उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? तीसरा स्थान है, मछली में भी तीसरा है। भारत विश्व में दूध उत्पादन में पहले, अंडा उत्पादन में तीसरे, मांस में आठवें और ऊन उत्पादन में नौवें स्थान पर आता है। तो ये बातें तो हम पहले भी पढ़ चुके हैं।
ऊन उत्पादन में नौवां स्थान है, मांस उत्पादन में आठवां है, मुर्गी संख्या में पांचवां है और अभी अभी हमने मछली पालन भी देखा था। तो मछली पालन के अंदर भारत का स्थान कौन सा है? तीसरा, अंडे में भी तीसरा है और भेड़ संख्या में भी तीसरा है। मांस उत्पादन, तो मांस उत्पादन में सबसे ज़्यादा योगदान देने वाली है मुर्गी, मुर्गी के बाद में भैंस और भैंस के बाद में बकरी। ये भी एक छोटी सी बात हमको ध्यान रखना है। आगे सात दशमलव एक किलो प्रति व्यक्ति प्रति वर्ष और मुर्गी मांस तीन दशमलव तीन किलो प्रति व्यक्ति प्रति वर्ष प्राप्त होता है। तो यह हमारे पास में दूध, अंडा, मांस और चिकन की उपलब्धता प्रति वर्ष कितनी है, इसकी जानकारी भी आ चुकी है। अब जो जो भी काम की बातें थी वो भी हम चार्ट के माध्यम से एक जगह पर सीखते हुए जा रहे हैं। अब अंत में आ जाते हैं कि भाई हमारे देश में कुल राष्ट्रीय उपज, जो कुल पैदावार हो रही है, सकल घरेलू उत्पाद जिसको बोलते हैं, दुनिया जिसको जीडीपी के नाम से जानती है, तो जीडीपी में अगर हम पशुधन का योगदान देखें तो पाँच दशमलव सात तीन है दो हज़ार इक्कीस बाईस के अनुसार पाँच दशमलव सात तीन। और अगर हम देखें तो कृषि क्षेत्र जो है उसका योगदान जीडीपी में, देश की जीडीपी में कितना है? उन्नीस परसेंट। तो कृषि का योगदान जीडीपी में उन्नीस परसेंट है और पशुपालन का योगदान पाँच दशमलव तीन सात प्रतिशत है। और साथ में पशुपालन के अंदर अगर हम देखेंगे तो कितना आएगा? तीस दशमलव उन्नीस। तो ध्यान देते हैं हम पाँच दशमलव सात तीन के साथ में, अरे इधर चलते हैं, देखिए ये भारत वाली बातें हैं, बिल्कुल सही बात है, यही लिखेंगे। देश की जीडीपी में कृषि का योगदान, तो देश की जीडीपी में कृषि का योगदान कितना है? उन्नीस परसेंट के लगभग। पशु धन का योगदान कितना है? तो पाँच दशमलव तीन सात, पाँच दशमलव सात तीन परसेंट के लगभग। कृषि में पशुपालन, कृषि में, कृषि की जीडीपी में पशुपालन का योगदान वो होता है लगभग, हम बात करें तो तीस दशमलव एक नौ प्रतिशत, तीस दशमलव एक नौ प्रतिशत।
तीस दशमलव एक नौ प्रतिशत। तो ये जीडीपी से संबंधित तीन बातें भी याद होना चाहिए कि कृषि का योगदान कितना है उन्नीस परसेंट, पशुपालन का जीडीपी में योगदान कितना है पाँच दशमलव सात तीन परसेंट, और कृषि के अंदर पशुपालन का योगदान है लगभग तीस दशमलव उन्नीस परसेंट पाया जाता है। तो इस तरह से ये वाला जो चार्ट है ये हमें लगभग संपूर्ण जानकारियाँ देता है। इसी तरह से यह वाला चार्ट भी मुझे संपूर्ण जानकारियाँ देता है जो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो इस तरह से अगर हम आगे बढ़ें तो ये हमारा प्रोग्राम यहाँ पर समाप्त होता है। पशुपालन क्षेत्र में कुल आय का, अब पशुपालन में कुल आय का जो है मुर्गियों से कितना मिलता है तो साढ़े बारह परसेंट, मुर्गियों से कितना मिल रहा है साढ़े बारह परसेंट। अब एक और बात है, अनुसार पशुपालन में कुल आय, जो पशुपालन में कुल आय आ रही है सबसे ज़्यादा योगदान किसका है, दूध का। दूध के बाद कौन है, मांस। मांस के बाद कौन है, गोबर। और गोबर के बाद कौन है, अंडे। और अंडे के बाद कौन है, ऊन। ये भी ध्यान देना है। तो पशुपालन से होने वाली आय की कहानी भी दिखाते हैं पीछे की तरफ, उस चार्ट को मजबूत कर लेंगे। कहाँ है, पीछे है, देखो पशुपालन की आय में योगदान, तो पशुपालन की आय में योगदान अगर आप देखोगे तो सबसे ज़्यादा किसका है, दूध का। दूध के बाद किसका है, मांस का। मांस के बाद किसका है, गोबर का। और गोबर के बाद में अंडे का। और अंडे के बाद में सबसे आखिरी में सबसे कम ऊन का योगदान होता है। और एक बात बता दूं, विदेशी मुद्रा कमाना हो, डॉलर, विदेशी मुद्रा कमाने में बकरी, बकरी का मांस, चमड़ा, लेदर जो है उसका सबसे ज़्यादा योगदान है। तो विदेशी मुद्रा कमाने में सबसे ज़्यादा योगदान किसका है, बकरी का है। अब अगर हम बात करें तो पशुपालन, कृषि की जीडीपी में पशुपालन का योगदान जो है वो तीस दशमलव एक नौ है। और पशु, एक और शब्द यहाँ लिख देते हैं, पशुपालन की जीडीपी में मुर्गी पालन का योगदान बारह दशमलव साढ़े बारह परसेंट है। कितना है, साढ़े बारह परसेंट। तो ये चार बातें हमको याद रखना है। कृषि में कृषि का योगदान कितना है उन्नीस परसेंट, और पशुधन का योगदान कितना है पाँच दशमलव सात तीन परसेंट कुल जीडीपी में। फिर हम बात करते हैं कि कृषि के अंदर पशुपालन का योगदान कितना है तो लगभग तीस परसेंट। और फिर हम बात करते हैं कि पशुपालन में मुर्गी का कितना है तो वो लगभग होता है साढ़े बारह परसेंट। तो इस तरह से अगर हम देखें तो हमारे पास में ये इस साल के संबंध में जो महत्वपूर्ण बातें परीक्षा में हमसे पूछी जा सकती है वो यहाँ पर संपन्न होती है। तो ये जो आपको डाटा यहाँ पर प्रोवाइड किया है, जिसमें दो स्लाइड जो है बहुत महत्वपूर्ण है, जो कि मैंने बीच में बनाकर रखी हुई है। साथ ही साथ अगर हम बात करें तो ये पूरा जो पढ़ाया गया है ये आपको pdf फॉर्म में मिल जाएगा, जिसके लिंक जो है नीचे यूट्यूब चैनल के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी जाएगी, जहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं, प्रिंट लेकर आसानी से पढ़ भी सकते हैं। पर अंत में कहना चाहूँगा कि लिखा हुआ बहुत सारा डाटा है, पर अनुभव के आधार पर अनुभव के आधार पर लोगों के पास जितनी पुरानी चीज़ें हैं उससे ज़्यादा अनुभव है। उस अनुभव के आधार पर मैं आपको बता रहा हूँ कि इन दो चार्ट जो यहाँ पर हमने देखे हैं, उन दो, एक ये वाला चार्ट है और एक ये दूसरा जो है ये वाला चार्ट। इन दो चार्ट में से डाटा से संबंधित जो भी प्रश्न है आपका परीक्षा में हल हो जाएगा। तो ये दो चार्ट आप ज़रूर ज़रूर पढ़ें, अच्छे से याद करें। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।